दोस्तों आप सब का प्रावरा क्रॉप केर पे स्वागत है इस चैनल का उद्देश किसानों की समस्यों का समाधान करना है ताकि आप अपनी फुसलों से किसान अच्छी आमदनी प्राप्त कर सके दोस्तों आज का विशेय है अपने खेत को जंगली सुवरों से बचाने के भारत एक कुरुशी प्रादान देश है इस देश में ज्यादातर फुसलों को इंसेक्ट्स, पेस्ट्स, पंगस, प्लांट डिजिजेस और खरपत्वार यानिकी वीड से हनी होती है आज कल जंगली सुवर यह एक नई समस्या ज्यादातर किसानों के सामने उबर कर आ रही ह यह समस्या बड़ी मात्रा में जंगल कटाई के कारण आ रही है। जंगली सुवर दिन में सोते हैं और रात में उत्पात मचाते हैं तो दोस्तो आई ये देखते हैं जंगली सुवर से छुटकरा पाने के कुछ बहतरी नुस्के नुस्का नमबर एक फसल में बदलाव दोस्तों आप अपने फसल में बदलाव करके जंगली सुर से छुटकरा पा सकते हैं कुछ ऐसी फसले हैं जिसको जंगली सुर नहीं खाते हैं जैसे की प्याज, लहसन, हल्डी, अद्रक, गेंदा और कई ऐसी अन्य फसले हैं जिनको सुर नहीं खाते हैं ऐसी फसलों को अपने खेत में लगाईए और आर्तिक हानी से बचिए नुसका नंबर दो, खेत में गुलाल का इस्तमाल, गुलाल, जो हमारे त्योहारों में इस्तमाल होता है उस गुलाल की एक से देड़ फिट की चोड़ी लकिर खेत के चारों तरब से खिचिये इस लकिर से जंगली सुवरों को खत्रे का ऐसा सोता है और वो उसे पार नहीं करते हैं यह नुसका आपकी फसल को 30-35 फिसदी तक जंगली सुवरों से बचाता है जैसा कि मैंने पहले कहा था कि जंगली सुवर किसी भी सिचियेशन को एड़्यस करने और लियो हते हैं यह नुसका कुछ दिनों के लिए आपके काम आ सकता है नुसका नंबर दीन फसल में इंसानी बालों का इस्तमाल दोस्तों जैसा कि मैंने पहले ही कहा था कि जंगली सुवरों की देखने और सुनने के मकाबले गंध याने की सुमने की शमता अच्छी होती है इसलिए वो सुमने पर जादातर निर्वर करते हैं वो अपने सभी कारिय लगबग सभी जैसे की खाना ढूनना रास्ता खोजना इत्यादी सुम के ही करते हैं इसलिए अगर आप इंसानी बालों को खेत केबान पर या खेतों में फैला कर या जग़ जग़ पर डाल दे तो जंगली सुवरों से आपको रहत मिल सकती हैं सुंगते सुंगते सुवर जब आपके खेत में आते हैं तब बाल सुवर के नाकपूडियों में चले जाते हैं और उन्हें सास लेने में तकलिफ होती हैं वह बौकला के आपके खेट से चले जाते हैं और अपने साथियों को संदेश भी देते हैं और बड़ी मात्रा में आपके खेट को जंगली सोरों से बचाए जा सकता है यह प्रभावी टोटका है जिससे आपको पचास से साथ फीसदी तक रहत मिल सकती है नुस्का नमबर चार पुरानी साथियों का इस्तमाल दोस्तों यह नुस्का खुद साथ के किसानों से खोजा गया है इस नुस्के में पुरानी यूज साथियों का इस्तमाल होता है पुरानी अलग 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 रंग की साडियों को फसल के चारों तरफ से बान पर लटकाते हैं जिससे सूरों को साडियों से इनसानी गंद आता है और उन्हें इनसान की मौजूदगी का एसास होता है और वह खेत में शिरकाव नहीं करते है यह नुसका इतना प्रभवी नहीं है लेकिन कुछ परिस्तितियों में यह नुसका काम कर जाता है यह नुसका आपको 30-40 फिसदी तक रहत दे सकता है नुसका नमबर पाच नारियल की रस्सी, सलफर और सूर के तेल का इस्तमान दोस्तों, नारियल की रस्सी को लकड़ी के खंबे की मदद से पंक्तियों के बीच एक फिट की दूरी रखते हुए फसल के आसपास लगाए जैसे की हम कंपौंड करते हैं अब परियाप मात्रा में सलफर यानि के गंदक और सूर की तेल का घोल तयार करके उस घोल को नारियल की रस्सी को लेपित कीजिए इससे गंद उत्पन्न होती है और सूरों को पास आने नहीं देती है इस पद्धती के प्रभावित उपयोग के लिए इस तरह के दो प्रयोग का दस दिन के अंतराल पर इस्तमाल किया जाना चाहिए इस नुस्के से आपको 60-80 फीसदी तक फायदा होता है नुस्का नंबर 6 फसलों के चारों तरफ से काटेदार जहडियों लगाएं दोस्तों आप अपनी फसल के चारों तरफ काटेदार जहडिया लगा कर अपनी फसल को जंगली सुअरों से बचा सकते हैं यह नुस्का आपको 50-70 फीसदी तक रहत दे सकता है नुस्का नंबर 7 जंगली सुअरों को घवराने के तरिकों का इस्तमाल दोस्तों आप अगर किसी बरतन की आवाज करने वाला यंत्र अगर आपके खेत में लगाते हैं जो बैटरी या हवा पर चले तो ऐसे यंतर से आपको जंगली सुअरों से रहत मिल सकती हैं दोस्तों आप फटाकों की आवाज से भी कुछ हद तक जंगली सुअरों को भगा सकते हैं तो दोस्तों ये थे कुछ प्रभावी और सरल उपाय जो आपकी खेत को जंगली सोरों से राहत पहुचा सकते हैं अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अगर आपकी कोई समस्या हो तो कमेंट बॉक्स में डालना ना भोले ताकि इससे आपकी समस्या हो का हल डूंडा जा सकता है धन्यवाद